सब्सक्राइब आपको लुकर डॉकर स्टूडियो डॉट कॉम पर जाना है वाकि यह डैस्बट आपको खुलेगा तो मैं विल्कुल एक फ्रेश फ्रेश डैस्बट बनाऊंगा जिसमें आपको यह तीनों चीज़े क्प्चर करोंगा स्कोर कार्ड फिल्टर और निव फिल्ट की कैसे करेट करते हैं तो सबसे पहले मैं ब्लैंक ले लेता हूं और ब्लैंक लेने का बाद मैं यह देखें अब जैसे आप ब्लैंक पर क्लिक करते हैं तो आप से डेटा सोर्स पोच्छता है तो डेटा सोर्स आपका जो भी हो ठीक है मेरा गुँगल सीट है तो मैं गुँगल सीट ले लेता हूं और यह मेरा टेडुल है तो मैं सबसे पहले इसका नाम copy करता हूं और यहां पर जो है, मैं इसको सर्च करूँगा देखिए आगया, अब यह पूछता है कि आपको टैब कौन सा है अगर टैब देखेंगे तो यहां पर डेटा का टैब पड़ा हुआ है तो डेटा का टैब मैं सेलेक्ट कर लेता हूं और उसके बाद से मैं इसकर यहाँ पर करता हूं। ठीक है । यह हो जाएगा है कुछ zinc लेता है यह एड हो जाएता है । यहाँ पर हो झाध हो गया है हैं तो बाई डिफर्ट टेवल लिक्षी आ जाता है यह है रडिफर्ट जो एक टेवल जनेरेट कर करता है हिला में इस पर ध्यान नहीं देते हैं और इसका नाम लिख देते हैं कि स्कूर कार्ड कि अब जो है इस टेबल को मैं तो नीचे कर देता हूं आपको इस डेटा आपका यहां पर देखें यहां पर कनेक्ट हो बहुत रहा हैं आप चलते हैं इसका डेटा पर करते हैं और यहां पर याप करते हैं और यहां पर लेकिन अभी को कुछ और करेंगे यह देखिए यहां पर काउंट ले रखा आये अब आपको क्लिक करना है और यहां से आने के average करना हो तो average कर सकते हैं बाकि count करना है तो count करा सकते हैं बाकि मैं यहां पर लिख देता हूँ total amount total amount और मैं इससे बाहर आ जाता हूँ तो अब जो है इसमें यह scorecard तो आ गया बाकि इसमें अगर आपको compression डालना है compression डाल सकते हैं कि जो भी हम month select करते हैं या जो भी time period select करते हैं तो वो क्या करेगा पुराने data से आपको मैंज कराना है तो यहां पर आता है previous period डाल सकते हैं कि जो आप filter जो आप data range select करेंगे उतना data वो पीछे चला जाएगा उतना time पीछे जाके वो compression region बनाता है वो मैं आपको दिखाऊंगा तो अब जो है अब हम इसकी थोड़ी से styling कर लेते हैं थोड़ा सा इसका ना सही से look create कर देते हैं तो आपको आना है इसमें style वाले के अंदर आना है और यह बहुत सारे option है है इसमें और देखी इसका label है यहाँ पैर blush color डाल सकते हैं आ Sophie यह भ gjort कि तरीके से color जाएंगा इसको लेट्र राइट सेंटर में अलाइड करना है तो दीख सकते हैं ठिक है जो एह round हो जाएंगे अगर तो थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं तो तो थोड़ा सा अच्छा लए देखिए आपको लिखाता राउंड हो गया इस पर दुबारे से klik करते हैं अई और नीचे चलते हैं इसमय कि ए strengthening कर सकते हैं इसमें सॉलिट यह सब कुछ है ठिक है अब हम असली बात पर ऐते हैं कि अब जो है इसके अंदर एक फिल्टर लगाते हैं फिल्टर जoft लगाएंगे तो आपको जो यहाँ पे कंप्रीजन दिखता है प्लस माइनस का डाउन मतब एरो नीचे होता है या एरो उपर होता है